Chapter two electrostatic potential और Capacitance देख रहे हैं। Electrostatic Potential और Capacitance के सवाल और जवाब देखेंगे। दो चार्जेस हैं, फाइव और माइनस थ्री, ये टेन की पावर माइनस एट पे है, ये सोलह सेंटीमीटर दूरी पे है। किन पॉइंट पे, एट what points, जो लाइन इनको ज्वाइन कर रही है दो चार्जेस को, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जीरो होगा। आपको जो पोटेंशियल है इन्फिनिटी पे जीरो मानना है। तो दो चार्जेस है, Q1 ये है प्लस में, Q2 ये है, डिस्टेंस उनके बीच में कितना है 16 सेंटीमीटर, इसको हम मीटर में चेंज कर देंगे। अब मानिए कि एक पॉइंट P है जो इन दोनों की को ज्वाइन करने वाली लाइन है, उसमें एक पॉइंट P है ये वाला, और ये जो पॉइंट है इस पे पता करना है या ऐसा पॉइंट निकालना है जिस पे दोनों चार्जेस के कारण इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जीरो हो। तो देखिए यहां से यहां तक हम मानते हैं कि दूरी r है Q1 से लेकर P तक, और पूरी दूरी मान लीजिए d है, तो ये कितनी होगी, d minus are, ये वाली दूरी। तो जो, जो पोटेंशियल होगा पॉइंट P पे वो क्या होगा कि P पे हमें जीरो मानना है, तो सम दोनों के पोटेंशियल का सम हम जोड़ देंगे, तो P इस पे पोटेंशियल क्या होगा one by four pi epsilon naught और Q one by are, और दूसरा वाला है डी माइनस are, जैसे मैंने आपको बताया। दोनों का हमने पोटेंशियल, ये पहले वाले का पोटेंशियल है और ये दूसरे वाले का पोटेंशियल है P पर, और दोनों को हमने जोड़ दिया। अब इसमें एप्सिलॉन not जो है वो परमिटिविटी है फ्री स्पेस की, लेकिन सवाल में पूछा गया है कि ये जो ए पॉइंट है पी पॉइंट पे, इसको को जीरो करना है, तो आप इसको जीरो कर दीजिए, is equal to zero कर दीजिए, है ना। Is equal to zero करेंगे इस संख्या को या इस एक्सप्रेशन को, तो आपके पास आप इसको अगर रिजॉल्व करेंगे तो जो चीज़ें कैंसिल होती है उनको सब कैंसिल कर देंगे, और जो वैल्यूज हमारे पास है उनको हम रख लेंगे। हमें आर नहीं पता लेकिन डी जरूर पता है और क्यू वन क्यू टू पता है, इससे हम आर निकाल लेंगे। आर आपका आएगा पॉइंट वन मीटर यानी कि दस सेंटीमीटर। तो जो पोटेंशियल है वो जीरो होगा दस सेंटीमीटर डिस्टेंस, दस सेंटीमीटर पॉजिटिव चार्ज जो दोनों के बीच में जो चार्ज जो दूरी है उससे। अगर मान लीजिए ये तो आपने कहा कि भाई ये कहीं बीच में है, यहां तक तो ठीक हो गया है ना, आर और डी माइनस are दोनों निकाल सकते हैं, नेगेटिव से कितनी दूरी है, पॉजिटिव से कितनी दूरी है। अब मान लीजिए एक पॉइंट पी है जो सिस्टम जो ये लाइन ज्वाइन कर रहे हैं उससे बाहर है, ये भी तो हो सकता है जहां पर पोटेंशियल जीरो हो, यानी Q1 यहां पर है, Q2 यहां पर है, ये पी अब बाहर है, यहां बीच में नहीं है, यहां है। तब आप कैसे करेंगे, यहां से यहां तक दूरी मान लीजिए एस है, यहां से यहां तक तो खैर डी दी हुई है, ये कितनी हो जाएगी, ये एस माइनस डी हो जाएगी। तो Q1 की जब दूरी लेंगे, पोटेंशियल जब पी पॉइंट पे निकालेंगे तो हम दूरी लेंगे एस, जब Q2 से निकालेंगे तो एस माइनस डी। तो वही काम करेंगे, दोनों के पोटेंशियल को जोड़ देंगे। अब ये पी बाहरी पॉइंट है, तो one by four pi epsilon naught Q one by S लेंगे यहाँ पर और यहाँ पर क्यू टी के लिए एस माइनस डी लिखेंगे। यहाँ पर भी हम पोटेंशियल को जीरो कर देंगे, यही काम करेंगे, दोनों को इक्वेट करेंगे, यहाँ मतलब इस साइड ले जाएंगे और आपके पास जो जो संख्या है वो यहाँ पर रख देंगे। तो डी आपके पास है लेकिन आपके पास एस नहीं, वो एस यहाँ से निकल के आएगा 40 सेंटीमीटर। तो पोटेंशियल वो कहाँ पर है, 40 सेंटीमीटर के कहाँ से पॉजिटिव चार्ज, लेकिन ये बाहर है, इस सिस्टम के बाहर है इस तरफ। एक रेगुलर हेक्सागन है और उसका साइड दिया है 10 सेंटीमीटर, इसमें चार्ज है पा-, 5 माइक्रोकूलम उनके वर्टिसेस पे। तो पहले यहाँ देख लीजिए, लिखते हैं ये एक हेक्सागन है, हेक्सागन के 6 साइड होते हैं, हेक्सा मतलब 6, और इनका साइड भी दिया हुआ है और चार्ज भी दिया हुआ है। आपको पोटेंशियल निकालना है इसके सेंटर पे, इस जगह पे निकालना है। तो ये फिगर आप देख रहे हैं, इसमें 6 इक्वल चार्जेस है, plus Q plus Q plus Q हर एक वर्टिसेस पे, और ये रेगुलर हेक्सागन है। तो हम क्या करेंगे, चार्ज हमको 5 माइक्रोकूलम दिया हुआ है तो इसको माइक्रो टेन की पावर माइनस सिक्स, और ये जो दूरी है देखिए साइड आपको दिया हुआ है क्या, 1 1 1 1 करके दिया हुआ है, यानी कि आप इसको 10 सेंटीमीटर लीजिए तो 10 सेंटीमीटर आपका जो डिस्टेंस है हर एक वर्टेक्स का सेंटर ओ से, वो क्या होगा देखिए इसमें दिया है 10 सेंटीमीटर इसका साइड, यहाँ 10 सेंटीमीटर साइड है। अब चूंकि ये रेगुलर हेक्सागन है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बनेगा, ये भी 10 हो गया, ये भी 10 हो गया। तो इस, इस कारण से अगर हम हर एक, हर एक चार्ज से, हर एक चार्ज के कारण इस ओ पे निकालना चाहें तो हम पोटेंशियल क्या आएगा, पोटेंशियल आपका आएगा one by four pi epsilon naught Q by D. अब क्योंकि 6 है तो हम इसको सिक्स क्यू कर देते हैं, 6 हमने इसलिए मल्टीप्लाई किया है क्योंकि 6 है कुल मिला के। तो परमिटिविटी क्या होगी, एप्सिलॉन नॉट, ये चाहे तो आप इस one by four pi epsilon naught को nine into ten to power nine total ले सकते हैं, और बाकी आपके पास क्यू भी है और डी भी है, पॉइंट वन वैल्यू है। तो जो पोटेंशियल होगा सेंटर पे वो तकरीबन इतना आएगा। दो चार्जेस हैं, 2 माइक्रोकूलम और माइनस टू माइक्रोकूलम। अब ये प्लेस आपने किए, डिस्टेंस ए और बी छह मीटर दू-, छह सेंटीमीटर दूरी पे है। आपको इक्विपोटेंशियल सरफेस निकालना है और आपको डायरेक्शन निकालना है इलेक्ट्रिक फील्ड का हर पॉइंट पे इस सरफेस पे। तो सिचुएशन कुछ इस तरीके से है, 2 माइक्रोकूलम यहाँ पर है, माइनस दो माइक्रोकूलम यहाँ पर है, दोनों 6 सेंटीमीटर अपार्ट है। तो इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होता है, वो एक ऐसा प्लेन होता है जिसपे टोटल पोटेंशियल जीरो होगा हर जगह पे। ये प्लेन क्या होगा, ये नॉर्मल होगा इस एबी के, यानी परपेंडिकुलर होगा इस एबी के। जो प्लेन है वो कहां पर होगा, वो मिड पॉइंट पे होगा इस एबी के, क्योंकि मैग्नीट्यूड इन दोनों का सेम है, ये प्लस है तो ये माइनस टू है, तो एकदम सेंटर में होना चाहिए बीच में। और जो डायरेक्शन होगा इलेक्ट्रिक फील्ड का हर एक पॉइंट पे जो इस सरफेस के है वो नॉर्मल होगा, जो भी प्लेन आपका एबी के डायरेक्शन में होगा उसके नॉर्मल होगा, परपेंडिकुलर होगा मतलब।
एक स्फेरिकल कंडक्टर रेडियस आपको दिया हुआ है, उसका चार्ज आपको दिया हुआ है, डिस्ट्रीब्यूटेड है ये चार्ज यूनिफॉर्मली उसके सरफेस पे। आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है स्फीयर के अंदर के जस्ट आउटसाइड स्फीयर, और एक पॉइंट जो 18 सेंटीमीटर है सेंटर से। तो इस तरीके से एक स्फीयर है, इस पे चार्ज जो है वो इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है यूनिफॉर्मली। अब रेडियस जो है आपको यहां से यहां तक दिया हुआ है 12, चार्ज इतना डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब रेडियस आपको दिया हुआ है, चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, चार्ज की वैल्यू भी दी हुई है। इलेक्ट्रिक फील्ड एक स्फेरिकल कंडक्टर के अंदर जो होती है वो जीरो होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है। ये क्यों होती है? क्योंकि जो इसके जो फील्ड के अंदर जो कंडक्टर है, if there is a field inside the conductor, तो चार्ज एकदम मूव करने लग जाएंगे ताकि उसको न्यूट्रलाइज कर सके। तो अभी इलेक्ट्रिक फील्ड हम ये थ्योरी में भी देख चुके हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है स्फेरिकल कंडक्टर के अंदर जीरो होता है। अब electric field just outside conductor, just यहां पर अगर आप देखा जाए तो one by four pi epsilon naught Q by R square होता है। ये यहां पर होगा, अंदर कुछ भी नहीं होगा, लेकिन यहां पर जरूर होगी इलेक्ट्रिक फील्ड। अब ये जो चीज है इसमें आपके पास ये पूरी वैल्यू है, चार्ज भी आपको दिया है, आर भी आपके पास है, तो ये वैल्यू सब रख दीजिए और आपके पास टेन की पावर फाइव वैल्यू आ जाएगी। ये न्यूटन पर कूलम, ये इलेक्ट्रिक फील्ड जस्ट आउटसाइड है। लेकिन अगर आपको कहा जाए कि भाई आप यहां निकालिए, ये 12 सेंटीमीटर था ना, आपको 18 सेंटीमीटर पे निकालना है इस पॉइंट पे। तो यहां पर आपने क्या लिया था, आर आपने लिया था जो रेडियस है इसका आर है ना 12, लेकिन यहां पर आप क्या लेंगे 18 इस जगह पे। बस यही करना है आपको कि 18 सेंटीमीटर पे जो डी डी है यहाँ पर, जो हमने यहाँ 0.12 लिया था, वही आप, आप ये 18 की तरह ले लेंगे। तो इसको चेंज कर देंगे आप मीटर में, और यहाँ वैल्यूज रखें क्योंकि चार्ज तो वही है, one by four pi epsilon भी है, डी आप ये लेंगे और उसके बाद जो वैल्यू निकलेगी वही आपकी 18 सेंटीमीटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी। एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है जिसके बीच जो प्लेट्स हैं उसके बीच में एयर है जिसका Capacitance आपको 8 माइक पिको फैराड दिया हुआ है, 10 की पावर माइनस ट्वेल्व। क्या Capacitance होगा यदि डिस्टेंस इन प्लेट के बीच में आधा कर दिया जाए, हाफ कर दिया जाए, और जगह इनके बीच में एक एक मीडियम से, एक सब्सटेंस से भर दी जाए जिसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट 6 है। तो Capacitance जो पैरेलल प्लेट के बीच में है वो सी आपको दिया है 8 पिको फैराड। तो इनिशियली जो डिस्टेंस है इन पैरेलल प्लेट के बीच में वो डी है, उसमें यहां पर अभी हवा है, एयर है या माने वैक्यूम है, एयर का डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के वन होता है। तो Capacitance का formula हमारे पास क्या है, K epsilon naught A by D, या आप ये कहें epsilon naught A by D, क्योंकि के यहाँ पर 1 हो गया है ना। ए आपके पास एरिया है, एप्सिलॉन नॉट आपके पास परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस है, डी इनके बीच में दूरी है यहां से यहाँ तक।
यदि इस दूरी को आधा कर दिया जाए, डी को हाफ कर दिया जाए, तो डी की जगह हम क्या करेंगे, डी को हाफ कर देंगे, डी बाई टू कर देंगे ना, और डी को हम कर देंगे डी बाई टू। और क्योंकि आप इसमें डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट आपका जो जो कंटेंट डाला गया है, सब्सटेंस डाला गया है, उसका डायलेक्ट्रिक कंटेंट आपके पास वैल्यू के वन आपके पास सिक्स है, तो सी वन क्या होगा, K one epsilon A by D one, D one हो गया D two D by two, K one हो गया आपका छः, तो कितना हो गया बारह epsilon naught A by D. इसकी वैल्यू हमें पता ही थी, ये ऑलरेडी हमारे पास थी, तो बारह ये ये हमारे पास ऑलरेडी था, है ना, Capacitance. तो बस दोनों को गुणा करिए और आपके पास जो वैल्यू आएगी यही आपका Capacitance है इन प्लेट के बीच में। तीन कैपेसिटर जिनका Capacitance नाइन पिकोफैरेड है, इनको कनेक्ट किया गया सीरीज में। आपको टोटल Capacitance निकालना है कॉम्बिनेशन का, और आपको पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है हर कैपेसिटर के अक्रॉस यदि इसको 120 वोल्ट सप्लाई से कनेक्ट किया गया तो। तो Capacitance हर एक कैपेसिटर का कितना दिया हुआ है, नाइन। अब इक्विवेलेंस Capacitance कैसा होता है, वन बाय सी, अगर इसको आप सीरीज में लगाए तो one by C one plus one by C two plus one by C three, तीनों सी हैं यानी तीनों आपके नाइन है, तो रख दीजिए यहाँ पर। आपका जो वैल्यू आएगी टोटल Capacitance की, क्योंकि one by C one by three आया तो सी आपका थ्री पिकोफैरेड आ जाएगा। अब वोल्टेज आपको दिया है हंड्रेड वोल्ट, पोटेंशियल डिफरेंस हर जो कैपेसिटर है वो बराबर है, देखिए सबके जो वैल्यूज थे वो बराबर थे, तो इसका मतलब पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, we by three, क्योंकि तीन बराबर बराबर है, अलग अलग होते तो हम अलग तरीके से निकालते। तो 120 आपको जो वी आया, ये जो चीज आई आपकी, जो 120 दिया आपने, उसको 120 को आप तीन से डिवाइड कर दीजिए तो ये आपका सप्लाई वोल्टेज 120 है, तो थ्री फोर जीरो चालीस वोल्ट आ जाएगा। पोटेंशियल डिफरेंस हर एक कैपेसिटर के बीच में 40 वोल्ट आएगा। तीन कैपेसिटर है, दो, तीन और चार पिकोफैरेड। अब इनको पैरेलल में कनेक्ट कर दिया गया। पैरेलल पे क्या होता है, तीनों जुड़ जाएंगे, तो ये टोटल Capacitance आपको निकालना है कॉम्बिनेशन का, और आपको चार्ज भी निकालना है हर एक कैपेसिटर का यदि कॉम्बिनेशन को 100 वोल्ट की सप्लाई से कनेक्ट किया गया। तो पहले तो C1, C2, C3 आपके पास है, पैरेलल में लगाए गए, तो इक्विवेलेंट क्या आएगा, अलजेब्रिक सम हो जाएगा इसका। सी इक्विवेलेंट होगा C1 plus C2 plus C3, यानी कि इन तीनों का सम कर दीजिए आप। नाइन पिकोफैरेड तो टोटल Capacitance आ गया। उसके बाद क्योंकि वोल्टेज दिया हुआ है आपका हंड्रेड वोल्ट है ना, अब देखिए V होता है Q बाय C, मतलब Q है आपका VC, Q है आपका VC, V, VC, V आपको सौ दिया हुआ है, C आपको C1, C2, C3 डालना है, मतलब तीनों के आपके C दिए हुए हैं। तो Q क्योंकि VC होता है, पहले C यानी कि पहले जो Capacitance टू पिकोफैरेड के लिए आप टू को मल्टीप्लाई करिए हंड्रेड से, दूसरे के लिए तीन को करिए क्योंकि तीन है, और फिर तीसरे में चार को कर लीजिए सौ से, तो ये आपका दो सौ, तीन सौ और चार सौ, यानी कि ये तीनों वैल्यू आपकी ये चार्जेस आ जाएंगे।
पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में एयर है अभी इनके बीच में ना, ईच प्लेट इनका एरिया भी दिया हुआ है, एरिया दिया हुआ है, डिस्टेंस भी दिया हुआ है, इनके बीच में दूरी भी दी हुई है तीन मिलीमीटर। आपको Capacitance निकालना है कैपेसिटर का। इसके अलावा यदि कैपेसिटर को कनेक्ट किया गया 100 वोल्ट सप्लाई से तो चार्ज क्या होगा इन प्लेट्स में, इन प्लेट्स में कैपेसिटर के। तो एरिया आपको दिया हुआ है, डिस्टेंस आपको दिया हुआ है और वी भी दिया हुआ है। तो सी अगर पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की बात करें तो जो Capacitance होता है वो होता है epsilon naught A by D, जिसमें एप्सिलॉन नॉट होता है परमिटिविटी फ्री स्पेस की, जो कि ये वाली होती है। इसमें रख दीजिए क्योंकि ये भी ये भी ये भी तीनों चीजें हैं आपके पास, इतना करीब पिको फैराड आ जाएगा। इसके अलावा अगर आपको चार्ज निकालना है क्यू, वी इंटू सी कर दीजिए, वोल्ट सौ दिया है, अभी अभी सी आपने निकाल लिया, सी आपका ये आ जाएगा। तो जो Capacitance है, कैपेसिटर जो 17.71 पिको फैराड है, उसमें जो चार्ज होगा एक जो दोनों प्लेट्स हैं उसमें, मतलब ईच प्लेट पे, वो आपका इतना आएगा। आपको एक्सप्लेन करना है कि क्या होगा यदि कैपेसिटर जो आपने अभी पिछला जो, जो क्वेश्चन देखा, एक तीन मिलीमीटर का थिक माइका शीट जिसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट छह है वो इसके बीच में इंसर्ट किया जाए। अब अब पहली चीज बताना है कि जब वोल्टेज सप्लाई कनेक्टेड रहेगी और जब आप सप्लाई को हटा देंगे तो डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट आपको माइका शीट का के इक्वल टू छह दिया हुआ है। कहने का मतलब ये है कि आपके पास इस तरीके से कैपेसिटर है और इसके बीच में जैसे आपने डाल दिया एक माइका शीट जिसकी जो डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है छह है, यानी कि के इसका छह है। यदि वोल्टेज सप्लाई कनेक्टेड है तो वोल्टेज इन दोनों के बीच में कांस्टेंट रहेगा, यानी वोल्टेज आपके पास है मान लीजिए ये सौ वोल्ट है ना, ये सौ सौ वोल्ट है। अब Capacitance क्योंकि हम पिछले सवाल से ले रहे हैं 2.8 में जो वोल्टेज है वो 100 वोल्ट दिया था इसलिए हमने लिया। हम सी निकाल चुके थे, सी तकरीबन इतना आया था, तो C1 क्या हो जाएगा, जो Capacitance चेंज होता है वह केवल के टाइम्स ऑफ सी हो जाता है, यानी कि के टाइम्स, छह टाइम्स इसका आपका Capacitance आएगा, माना फाइनल Capacitance जो आएगा सिक्स इंटू दिस Capacitance वो आपका 106 पिको फैराड आ जाएगा। अब चार्ज भी निकालना है नया चार्ज, तो Q1 को आपको C1 into we करके निकाल सकते हैं। C1 आपका नया 106 आया है, वी आपका 100 वोल्ट था, दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आ जाएगा आपका। अब पोटेंशियल प्लेट के अक्रॉस 100 वोल्ट है ना। अब आप आइए कि जब दूसरा केस बनता है, के आपका 6 है, Capacitance आपका इतना था, आपने कहा कि नया Capacitance कितना आएगा, नया Capacitance आपका आ रहा है जो 6 से मल्टीप्लाई किया 106 पिको फैराड। अब सप्लाई वोल्टेज को हटा दिया गया, ये दूसरा केस बन रहा है, सप्लाई वोल्टेज को आपने हटा दिया गया, तो अब यहाँ पर कांस्टेंट चार्ज होगा दोनों प्लेट में, और चार्ज कितना है ये है ना, ये चार्ज आपका था। तो अब यहाँ पर अगर आपको V1 निकालना है, वोल्टेज निकालना है, तो Q बाय सी वन कर दीजिए, ये Q है, ये C1 है आपके पास, है ना, ये C आपका है, ये C1 था मतलब जो Capacitance है, और चार्ज आपके पास इतना है, दोनों को डिवाइड कर दीजिए, 16.7 वोल्ट आ जाएगा।
एक 12 पिकोफेरेड कैपेसिटर उसको कनेक्ट किया गया 50 वोल्ट बैटरी से। How much electrostatic energy stored in the capacitor तो आपके पास Capacitance है, आपके पास वोल्ट है पोटेंशियल है, आपको कैपेसिटर Capacitance दिया हुआ है, आप वोल्टेज है, ये पिको में है तो टेन की पावर माइनस ट्वेल्व कर देंगे। इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी अगर का formula लेना है, क्योंकि हमारे पास सी और वी है तो बेटर ये है कि हाफ़ सी वी स्क्वायर ले। तो यहाँ पर वैल्यू रख दीजिए, इतना जूल आ जाएगा। ये इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी है जो स्टोर होगी कैपेसिटर में। एक 600 पिकोफैराड कैपेसिटर इसको चार्ज किया गया 200 वोल्ट सप्लाई से। फिर इसको डिस्कनेक्ट किया गया सप्लाई से, उसको कनेक्ट किया गया दूसरे अनचार्ज 600 पिकोफैराड कैपेसिटर से। कितना इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी लूज होगा इसमें, इस प्रोसेस में? तो Capacitance आपको 600 दिया हुआ है, पोटेंशियल आपको डिफरेंस 200 वोल्ट दिया हुआ है। Electrostatic energy half C V square से निकालेंगे, सी वी दोनों दिया हुआ है। इसको पीको को टेन के पावर माइनस ट्वेल्व करिए और आपके पास ये इतना जूल आ जाएगा। अब दू, दूसरा केस क्या बनता है, यदि सप्लाई को कनेक्ट किया, डिस्कनेक्ट कर दिया जाए कैपेसिटर से और दूसरा कैपेसिटर जो कि 600 पिकोफैराड का है उसको कनेक्ट कर दिया जाए, तो अब पहले हमको इक्विवेलेंट Capacitance निकाल, निकालना पड़ेगा इस कॉम्बिनेशन का। हम कैसे निकालेंगे, one by C equivalent will be one by C plus one by C, दोनों सेम है। तो हम क्या करेंगे कि ये सी इक्विवेलेंट निकालेंगे 300 पिकोफैराड। अब नई इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी देखेंगे सी इक्विवेलेंट से, मतलब ये पिछला वाला सी और ये अलग है, और वी आपका 200 रहेगा, इससे हमारे पास इतना आ गया। अब पिछली एनर्जी क्या थी हमारे पास, इतनी थी, और ये हमारे पास नई एनर्जी आ गई, दोनों को हम माइनस कर लेंगे। हमारे पास जो माइनस करके संख्या आएगी यही इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी है जो लूज हुई इस प्रोसेस में। तो ये सवाल जवाब हुए इस टॉपिक के। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।